MCC all India quota round two की जो भी सीट मैट्रिक्स है, कितनी सीट्स वैकेंट हैं, वो सारी सीट आ चुकी हैं। मैं आपको इस वीडियो में आपको गवर्नमेंट सीट्स बता देता हूँ कि कितनी कितनी सीट्स वैकेंट हैं, ठीक है, किस कैटेगरी के लिए। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नीट की प्रॉपर अपडेट्स आपको मिलती रहेगी। कैटेगरी वाइज मैं ऑल कैटेगरीज की कॉलेज वाइज जो सीट मैट्रिक्स है, ठीक है, कितनी किस कैटेगरी के लिए किस कॉलेज में वैकेंट सीट है, मैं अपने टेलीग्राम और WhatsApp Group पर शेयर कर रहा हूँ, आप लोग वहाँ जा कर के देख लीजिएगा। यहाँ पर मैं केवल आपको एक कैटेगरी वाइज बता देता हूँ, लेकिन जो पीडीएफ मैं शेयर करूँगा वहाँ पर आपको कॉलेज वाइज भी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम WhatsApp Group पर जो मैं पीडीएफ शेयर कर रहा हूँ लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, ठीक है, जाकर के ज्वाइन कर लीजिएगा। देखिएगा, सबसे पहले मैं बात करूँ ओपन कैटेगरी की, तो राउंड वन की यहाँ पर दिएगी राउंड वन में कितनी सीट्स थी और राउंड टू में अब कितनी सीट्स बची हुई हैं। देखो, हम वैकेंट सीट्स की बात करेंगे जो कि एक क्लियर वैकेंसी है, हम वर्चुअल सीट की बात नहीं कर रहे हैं। वर्चुअल सीट का मतलब है कि ऐसे सभी कैंडिडेट जिन्होंने कॉलेज अलॉट हुआ था और एडमिशन तो लिया लेकिन उन्होंने अपग्रेड करने का सोचा, अपग्रेड के लिए ऑप्ट किया है, ठीक है। तो हम यहाँ पर वो अपग्रेड वर्चुअल वाली वैकेंसीज की बात नहीं करेंगे, यहाँ पर क्लियर वैकेंसीज है जहाँ पर किसी का कोई हक नहीं है सीट पर, उन सीट्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। ओपन की बात करते हैं, राउंड वन में तीन हज़ार चौवन सीट्स थी, अब राउंड टू में जो सीट्स बची हुई हैं वो बाईस सौ बारह, दो हज़ार दो सौ बारह सीट्स बची हुई हैं। आप राउंड वन का चेक करते रहिएगा, मैं राउंड टू का आपको बता देता हूँ। ई डब्ल्यू एस के लिए पाँच सौ उनहत्तर सीट्स बची हुई हैं, ओ बी सी के लिए सोलह सौ बारह, ये गवर्नमेंट सीट्स हैं, जो गवर्नमेंट कॉलेज की सीट होती है पंद्रह परसेंट वो सीट्स हैं, ठीक है। एस सी की आठ सौ बीस सीट्स वैकेंट है, एस टी की तीन सौ बासठ, ओपन पी डब्ल्यू के लिए, पी डब्ल्यू डी के लिए इकहत्तर, E W S P W D के लिए चौबीस, O B C P W D के लिए बयालीस सीट्स हैं, एस सी पी डब्ल्यू डी के लिए thirty six, S T P W D के लिए ट्वेंटी सिक्स। राउंड वन में टोटल कितनी सीट्स थी ऑल इंडिया कोटा की? सात हज़ार नौ सौ अठारह सीट्स, और अभी राउंड टू में कितनी बची हुई हैं? पाँच हज़ार सात सौ अड़सठ सीट बची हुई हैं, ठीक है, five thousand seven hundred sixty eight seats आपकी ऑल इंडिया कोटा फिफ्टीन परसेंट की जो सीट होती है वो बची हुई है गवर्नमेंट कॉलेज की। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर हम कि एम्स में कितनी सीट्स थी और एम्स पर राउंड टू में कितनी बची हुई हैं। देखो इस बार क्या हुआ कि राउंड जो एम्स कॉलेज है बच्चों ने सबसे ज़्यादा फोकस एम्स पर किया है, ठीक है, इसलिए आपको गवर्नमेंट सीट्स जो देखने को मिली दो हज़ार दो सौ बारह जो वैकेंट सीट्स हैं, ठीक है। तो राउंड वन में ओपन कैटेगरी के लिए 850 सीट्स थी, जिसमें से 108 सीट राउंड टू के लिए वैकेंट है जो कि क्लियर वैकेंसी है, ठीक है। ई डब्ल्यू एस के लिए 32 वैकेंट सीट है, ओ बी सी के लिए 89, एस सी के लिए 40 सीट्स हैं, वैकेंट राउंड टू के लिए एस टी के लिए 19 सीट है। ओपन पी डब्ल्यू डी के लिए 4 सीट, E W S P W D के लिए 1, O B C P W D के लिए 5 सीट्स हैं, एस सी पी डब्ल्यू डी के लिए 1 सीट और एस टी पी डब्ल्यू के लिए 1 सीट। एम्स राउंड वन में जो सीट्स थी टोटल वो आपकी 2200 सीट्स थी राउंड वन में, लेकिन अब राउंड टू में जो सीट्स वैकेंट बची हुई हैं वो थ्री हंड्रेड सीट है। तो आप लोग यहाँ से देख सकते हो कितना ज़्यादा सीट्स यहाँ पर बच्चों ने एम्स को ऑप्ट किया और एम्स को पहले प्रायोरिटी दी है, गवर्नमेंट कॉलेज को कम बच्चों ने प्रायोरिटी दी है, ठीक है। मैं आगे कट ऑफ भी आपको बता दूंगा कि कट ऑफ क्या रहेगी। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर हम all India quota open and MBBS की सीट्स, ठीक है। मतलब हम सबको यहाँ पर मिक्स करते हैं, जो ओपन सीट्स होती हैं, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, उनकी बात कर लेते हैं हम, ठीक है। जैसे ऑल इंडिया कोटा 15%, AIIMS, AMU, BHU, JIPMER, सारी कॉलेज की बात करते हैं। तो ऑल इंडिया कोटा 15% की जो सीट्स थी राउंड वन में 7,918 सीट्स थी। अब राउंड टू में जो सीट्स बची हुई हैं वो 5,768 सीट है। एम्स की राउंड वन में 2,200 सीट्स थी, लेकिन अब राउंड टू के लिए 300 सीट बची हुई हैं। एएमयू की 72 सीट्स थी, लेकिन अब 18 सीट वैकेंट है। बीएचयू के लिए 100 सीट्स थी, लेकिन 5, अ, जो सीट्स हैं वो, अ, राउंड टू के लिए वैकेंट है। जिपमर के लिए 179 राउंड वन के लिए सीट वैकेंट थी, अब स-, 37 राउंड टू के लिए वैकेंट है। टोटल राउंड वन में जो सीट्स थी आपकी ऑल इंडिया कोटा की, मैं डीम्ड की बात यहाँ बिल्कुल नहीं कर रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा, डीम्ड की बिल्कुल बात नहीं कर रहा हूँ, ना ही बीडीएस ना ही आपकी, आ, बात कर रहा हूँ बीएससी नर्सिंग की। 10,469 सीट्स आपकी राउंड वन में थी, अब जो सीट्स वैकेंट बची हुई हैं वो 6,128 सीट्स थी। आप लोग यहाँ से खुद चेक कर सकते हो, मैंने आपको एक डाटा दिया था कि 60% सीट्स आपकी वैकेंट जाएंगी, तो आप यहाँ से खुद से इस चीज़ को कैलकुलेशन कर सकते हो कि 60,000 सीट्स आपकी वैकेंट है राउंड टू के लिए, ठीक है। जो मैंने आपको बताया था वो यहाँ से आपको देखने को मिल रहा होगा, ठीक है। बाकी की अगर मैं कट ऑफ की बात करता हूँ तो कट ऑफ आप ऐसे मान के चलें कि जो आपकी कट ऑफ जा सकती है वो कट ऑफ ऐसे मान के चल सकते हो आपकी जो कट ऑफ है, जैसे किसी भी कैटेगरी की उठाकर देख लीजिएगा, राउंड टू में जो ऑल इंडिया की बा-, ऑल इंडिया, अ, की बात कर लेता हूँ, जैसे ऑल इंडिया रैंक जो बच्चों की होती है उसकी बात कर लेता हूँ, 2500 से लेकर के आप ऐसे मान के चलें 2500 से लेकर के, अ, 2900 ऑल इंडिया रैंक बच्चों की कट ऑफ जो है वो कम जाने वाली है राउंड टू में, ठीक है। तो आप ये एवरी कैटेगरी के लिए काउंट कर सकते हो, जनरल ओबीसी जो भी राउंड वन में कट ऑफ गई हो उससे 2500 से लेकर 2900 ऑल इंडिया रैंक बच्चों की कट ऑफ लो जाने वाली है। आप इस चीज़ को एनालाइज कर सकते हो और देख सकते हो। बाकी का राउंड टू होगा, रिजल्ट आएगा तब हम कंफर्म कर लेंगे। और फ्रेंड्स आपको कोई भी डाउट हो तो आप लोग पूछ सकते हो, चैनल पर सब्सक्राइब कर लें। जो भी बच्चा मेरी पेड काउंसलिंग लेना चाहता है, देखो राउंड टू की काउंसलिंग बहुत ही टिपिकल है और बहुत ध्यान से आपको करनी है। तो जो बच्चा मेरी पेड काउंसलिंग लेना चाहता है तो वो राउंड टू के लिए मेरी पेड काउंसलिंग ले सकता है। मैं पेड काउंसलिंग के बारे में आपको बता देता
मैं लास्ट फाइव ईयर से काउंसलिंग करा रहा हूँ।
फुल गाइडेंस आपको मिलेगी। ऑल इंडिया स्टेट दोनों की काउंसलिंग में कंडक्ट कराऊंगा लास्ट राउंड तक, ठीक है। प्रेफरेंस लिस्ट आपको round wise all India state दोनों की मिलेगी। रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स क्या है, काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन फॉर्म कैसे बना, twenty four into seven call and WhatsApp service रहेगी, लास्ट राउंड तक सपोर्ट, केवल दो हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये। मेडिकल, वेटनरी, आयुष, डेंटल किसी के लिए भी काउंसलिंग आप करा सकते हो। इस नंबर पर पेटीएम, फोन पे, गूगल पे कुछ भी करने के बाद आप इसी WhatsApp नंबर पर मेरे को पेमेंट का स्क्रीनशॉट, नीट का एडमिट का रिजल्ट आप लोग शेयर कर दीजिएगा, राइट। बाकी की जो अपडेट आएंगे मैं आपको इन्फॉर्म करता रहूंगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।